कर्देश की सरकार को कर्देश की सरकार को आज के इस जानत रोस राजी में हमारे बत्या परदेश के सुनानिया परवारी आपनिया अविनाज वाए खंडादी कर्देश के में रहे परदेश के मुख्या मत्री आज ही जाना साथ भी परदेश के समानिया अवार्टी दर्कार पार्टी के अरेश के आज ही एक अप्ति जिंदर भी मंच पर प्राज मार्टी सभी शांसर सभी बढ़ाएं सवाजाद मौपर्टी सभी करगत्ता मित्रो मेडिया के साथ हो जब यह कांगु सरकार आई थी तो सरकार में यह कहां कि हम दिवत्ता प्रगत्तन के लिए आएं मित्रो आज सत्मुच गलगत का प्रवत्तन हो जाएं जिन लोगों को पहले रोजगार मिला हुआ था आज को पेरोजगार होगे जिनको कहने तुम्हा मिल रही जी उनको चाहिवी नी मिल रही है जो दक्तर हमातर के लाग में दूर पुड़ाब के छेत्रों में लोगों को बचास परस के बाद मिने थे जाए करिए जाए सब्सक्राइब करने लिए जाए जाए करवारी के तक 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 वह जाए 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 कि अपका जाए है जो पहले जारम सर्काद एक सब्सक्राइब हो गई यही मवस्टा प्रवत्न है निक्रो यह सर्काद चूटी ग्रंटिया देकर पोटेश में सब्सक्रामा आई और आज यह घरना प्रश्क्राइब हो रहा है आज यह ट्रेलर है और यह ट्रेलर अभी वाकी आरी है मैं इस मंज के आवान से इस जम्ना प्रश्क्राइब के मंज के माटन से प्रकार को करदाना चाहता हूं कि आपने दो भी दम्स ग्रंटियां लेकर देश में आप शता सी उने से फूल ग्रंटियों को अगर आप नहीं करेंगे तो आने वाले जो लोग सब्सक्राइब है उसमें आप पूरी इस सब्सक्राइब कर देखेंगे आप लिए जंसा पार्टी जाड़ों की ताड़ों की कि अधिन सक्राइब खरेंद şeyi यम्रों की बंड़ती माता की जर्म स्ब्सक्राइब कोका इसे बन परियां आप अगे है शपर्ष कृमपा इसपरइगों वी मैस कृमपानी टरी नैटर म 66 कुझ आइख जुचु भॉयुक को भाई जुकु भॉयुक भ्याइख निए को सीजड़ें। जोड़्या गांजी का फेजायाता। कुर्णावाता, कुर्णावाता ने हाजायादादा है पुलापार। के शुकुर भाई, शुकुर्णावाई, रस्करणाङ्या कि दैपारी। मैं अपने वापी दिन्टा पार्टी के सब्सक्राइब हमेशा दिखने वाले आधनी आधनी को मंद पर आमंतिक करता हूं आप आए! है इतवा है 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 इस अब अधिश को नश्मारे साथ है और जो नहीं पुरिस वाले भाइयों के साथ ख़ड़े है वाभी उद्गोश करेंगे तोनिया खारे मेश्दोर की जाए रंदे वाच्ट वीजब भी जिलाफर वीजब भी जिलाफर एक साम करेंगे जैसे मेरे दोज सितार ही लहरा रे जुना सबी अपना अपना जुना ऐसा लहाएंगे को है कि कर दो अधसमिए चुना नीचे कर सकते हैं धनेवाद अज भारतिये जनताब पर्टी के द्वारा शिमला के एतिहासी चोड़ा मैदान में एच जबर्दस्त धर्मापरदर्शन किया है मैं भाजबा के कारिकरता हूं को बहुत बहुत बदाई देता हूं धन्यवा देता हूं इस मौका पर मंच पर विराजमाने हिमाचल परदेश के पूरो मुख्य मंत्री वर्तमान में नेता प्रतिपक्ष आदर्ने शिरी जैरम प्याकपुर जी हमारे हिमाचल परदेश भाजपा के परभारी पूरो में शांसद रहे और पूरो में भारत के राष्ट्रिय उपाधेक्ष भारतिय जन्तापाटी आपका अविनंदन कोटी कोटी स्वागत। मंचाशी, माननिय सांचत, शिरी सुरेश कश्यव जी, माननिय सांचत, डॉक्टर सिकंदर जी, माननिय सांचत, इंदुगो स्वामी जी, भारतिय जन्तापाटी के दोनों महमंत्री, मंच पर विराजमान, भारतिय जन्तापाटी का समस्त नेत्रित्व, पूरव मंत्री गण, पूरव विधाय गण, इस मैदान में खचाखच बरे हुए, चंबा से ले करके, कि नौर तक से आए, मेरे साथियो, आजर केयों के भाईयो बेहनों, आपका मैं सब कार करता हूँ, अभी नंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, आज शाथियों, दस महीने की कांग्रेस की सरकार के खिलाफ अल्ला बोले, आज तक इतिहास में, दस महीने की सरकार के खिलाफ इतना बड़ा हला बोल कभी नहीं हुआ होगा, और आपको मालूम है, दस महीने में ये सरकार पूरी तरह से खेल हो गई है, धाराइशाय हो गई है, वो सरकार जो कहा करती थी, जरा एकवा, भाईया जरा पाच मिनुट दे दो, फिर मैं आपके साथ हूँ, वो सरकार जो कहा करती थी, कि हम दिसंबर आने दो, बाईस लाख बेहना को पंद्रा सो पंद्रा सो देंगे, और बड़े चटके और लटके ले करके बोलते थे, मुख्यमंत्री जी, जो वर्तमान में माननी है मुख्यमंत्री है, उनका वीडियो वाइरल हो रहा है, बोले एक घर में दो होला, है, चार भी होंगी, तब भी देंगे, और दिसंबर के महिने से देंगे, बाईस की बाईस लाख को देंगे, पर साधी करंटी किते पाई, हांजी, बेहनों, बोलिये, और उसके बाद, चिंता की बाद तो ये है, कि किसी एक इलाके में चले गए, और जाकर के वहां, हजार पंद्रा सो बेहनों को, पंद्रा सो रपे देने की घोशना की, और हिमाचल परदेश के असी लाख लोगों को, और जूट बोल दिया, हमने गारंटी पूरी कर दी, साथियों, हर घर में वीडियो है, हर व्यक्ति को पताए, मुख्यमंत्री जी ने कहा, उप मुख्यमंत्री जी ने कहा, इनके विधायकों ने कहा, इनके हर नेता ने कहा, 22 लाख बेहनों को 15 सो रुपया देंगे, साड़े 13 रुपया, हर बेहन का कंग्रेस सरकार पर करगा, चड़ गया आ साथा हक, साथा हक, साथा हक, साथा हक, बेरोजगार यूथों के साथ जो धोका किया, जो शोशन किया, जो अन्याय किया एक ओ दिल्ली से आई अरे सुनो बाई ओ एक दिल्ली से आई अरे ठैर यार अच्छा सुनो बाई सुनो एक दिल्ली से आई बहंजी उन बहंजी ने बड़ा शोर मचाया और कहा एक जन्वरी आने दो और एक लाख नौकरिया पहली कैबिनेट में मिलेगी अच्छा मैं पूश्ता हूँ भाई जाराम जी कितनी कैबिनेट हो गई पता ही नहीं लगता कैबिनेट कब होती है और कैबनी होती है कैबिनेट तो होती रही पर युवाओं को दोखा दिया एक लाख नौकरी एक जन्वरी दो हजार और तैस में देनी थी अब कौण सा मीनना आ गया भई? कौण सा आ गया? तो साटा हक है तो साटा हक है ओ भाई तिलक राजे साटा हक है ओ धमदार बोलो साटा हक है साथियो इन्होंने करंटिया तो क्या पूरी करनी थी? लाइंड आडर का चकना चूर कर दिया चंबा में निर्मम हत्या होती है एक डलित युवर्ट उसकी हत्या करने के बाद उसके टोटे टोटे करके खड में डाल दिया जाता है और आज तक माने मुख्यमंत्री जी उसके घर पर उनको मिलने के लिए ने गए इससे जादा शर्म लाग बात क्या है चंबा है या सिर्मार है वो चंबा है या सिर्मार है कि नौर है या उना है या सोलन है या मंडी है कोई जगा ऐसी नहीं बची जहां माता बहने सुरक्षी तो जहां पर भुजूर्ग सुरक्षी तो और अब तो मुख्यमंत्री जी के अपने जिले में और बड़ा शोर मचाते थे मणीपुर में ऐसा हो गया वैसा हो गया अब तो हमीरपुर मणीपुर बन गया एक बहन के बाल काटकर मुझ काला करके सडकों पर गुमाया गया यह भिगडती कानून व्यवस्ता इन्होंने कहा था महंगाई हो गई जैराम ठाकुर की सरकार ने डीजल के दान गटाए साथ रुपया लीटर घटा कर महंगाई कम करी और सुक्विंदर जी और कॉंग्रेस की सरकार ने डीजल के दान बढ़ाए राशन के दान बढ़ाए टेक्सियों के रेट बढ़ाए और विजली के दान बढ़ाए और अभी तो शुरुआत है हर चीज पे टेक्स लगेगा नारे लगाने पर भी टेक्स लगेगा बीने के पाणी पर भी टेक्स लगेगा इसलिए ये सरकार आज क्या कर रही है आपदा है आपदा में बीजेपी सबसे आगे है हमारे राष्ट्रिय द्यक्ष सबसे पहले कुल्लू जाते मंडी जाते मना ली जाते लोगों का दुखदर्द पूचते हैं और उसके बाद दुबारा अधने नितिन गटकरी जी आते वो बोलते हैं सारे फोरलेन हाइवे मैं ठीक करके दूंगा फिर राष्ट्रिय द्यक्ष आते हैं माने जैराम जी जाते हैं आप सारे जितने विदाय क्या बैटे वो सब जाते हैं अरे भाईया ये परमार्चाप बीजेपी के लोग सबसे आगे रहते हैं केंद्र की सहता मिलते हैं परंतो एक तैय कर लिया कॉंग्रेस पार्टी ने और कॉंग्रेस की सरकार ने बंद कमरे में बैठ कर के हम जमता को और बेशक बेहाल रहने देंगे परंतो अपने नाकावियावियों का ठीकरा सीधा पीजेपी के सिर पर फोड़ेंगे अपने आप कुछ नहीं कर रहे, जो बेघर हुए, उनको जमीने नहीं दे रहे, जो बेघर हुए, उनको पैसे नहीं दे रहे, जहां सडके तूटी है, वो सडके नहीं ठीक कर रहे, और ठीक रहा, बीजेपी कुछ नहीं कर रहे, अरे बैस सरकार किसकी है? अरे विरेंदर सरकार किसकी है किसकी सरकार है और बोल रहे बीजेपी वाले कुछ नहीं कर रहे अगर तुम्चे नहीं चलती सरकार तो छोड़ दो हम चला करके दिखाएंगे अगर तुम्चे सेवा नहीं होती है अगर तुम्चे घर नहीं दिया जाते है अगर तुम्चे सडके नहीं बनती है अगर तुम्चे लोगोंales नहीं जोता तो मार पज्यारम भड़कुरे हम उनिखाएंगे साथियों साथियों मेरे पीछे लगाएंगे नारा और यह हमारा जो नारा है यह हमारी अकली लड़ाई है अभी तो यह अंग्लाई है आगे पड़ी लड़ाई है चक्दभटे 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 चक आचल का एक एक व्यक्ति हमारा भाई बहन है हम लगातार उनकी सेवा में रहेंगे उनके दुख सुख के साथी पन करके रहेंगे पर जो अन्याय करेगा उसके खिलाब संगर्शमारा संगर्शमारा नारा संगर्शमारा दनेवाद भारत माता की भारत माता की एक नारा दोराओंगा उस नारे के मात्यम से दिल्ली न्यूज भेजनी है मैं नारा लगाऊंगा सोनिया कांदी को भेजो न्यूज तेरे परलब हो गए फ्यूज सोनिया कांदी को भेजो न्यूज कांग्रेस सरकार हाए थू कौंग्रेस सरकार मुरापर सोनिया कांदी को भेजो न्यूज मैं अपने प्रदेश के प्रवारी भारते दिंटा पार्टी के परिष्ट नेता आतर्निय अविनाश्राय खन्ना जी से निवेदन करता हूँ कि वह मंच पर आए और प्रदेश कर से आए हुए इस जन समदाय को संबदित करें आतर्निय अविनाश्राय खन्ना जी बारत माता की पीछे विया वाज हो गई भारत माता की बंदे मत्रम तो मिट ध्यांसे जुबा मोर्चा अगरी गए हुए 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 है अन्यवाद कि अधर ने कि मार्चल के परदेश रक्ष शिरी बिंदल जी जिनने जोर-जोर से मार्केस को इला दिया बहुत ही सतकार की योगियर हमारे पूरु बुक्षमंतरी शिरी जैरम ठाकुर जी हमारे मेंबर पार्लियमेंट सुरेश जी, इंदू जी, पुरेसर साथ, हमारे विधायक, पूरा विधायक और सीनियर कारेकरता बंदू मैं जहां बैठा सूच रहा था कि विधानसवा है किदर, तो सामने बतायागा विधानसवा वहाँ है, जहां पर कभी मुख्यमंतरी के रूम में हमारे प्रियरेता जैरम ठाकुर जी बैठते थे और जब हम लोग भूम के आते थे, तो इनको बताते थे कि भाई साथ, आज हिमाचर के लोगों को इस बात की जूरत है, तो केबिनेट बैठती थी, उस जूरत को पूरा किया जाता था चाहे वो अंशुमर भारत के साथ हिम केर हो, उजुला के साथ गरीज जोजना हो, चाहे वो अपने पेंशन की बात हो, जब हमने बात की, तो कॉंगरस ने पेंशन का स्लैब 80 साल की उमर के उपर रखा था तो मैंने किसी कामरी से पूछा, कि यह अप लिजने कैसे करते हो, कहते हैं इसलिए करते हैं, ना 80 साल का को होगा, ना हम पेंशन देगे तो पहली वर्जब रहराम जी आए, तो इन्होंने पेंशन साट साल की उमर में की, और जिसी बिदान सबा में बैट टिक बहुत सी तिसीले खोली, बहुत सी स्कूल खोले, बहुत से कालेज खोले, बहुत से बिद्री बोर्ड के दबतर खोले, पटवार सरकर खोले, और स्टियम की कचैरी खोली, तो इसी बिदान सबा में बैखने को, लेकिन लेकिन समय बद्रा, समय बद्रा, शायद हमारी मेहनत कहीं कम रही, हम 0.09% से हार कर, बहां पर एक ऐसी सरकार बन गई, जिसको भी मौका मिला, कि हम फैसले करें, यही विदान सबा है, और फैसले कैसे हो रहे हैं, एक फैसला होता है, कि जितने भी जैराम जीने स्कूल खोले उनको बंद कर दो, एक फैसला होता है, कि जितने भी हॉस्पीटर खोले, उनको बंद कर दो, और जितने भी पटवार सरकर खोले, उनको भी बंद कर दो, और जहां तक कि SDM आफिस, जहां से, जहां से चुनापी करवाया गया, उस आफिस को भी बंद कर दिया, अब बारी है कि विधान सवा में कांगरस का जाना भी पंद हो जाएगा ऐसा बातर बंद भारती अंता पार्टी के तरिकता नहीं जब मैं नारे सुन रहा था तो मुझे लगा कि हमाचल के लोग और भारती अंता की पार्टी के लोग बक्य बहुत श्रीप आपने नारा लगाया तुकु सरकार को कहा भेंजना है हरिद्वार भीया पाप साथ होते हैं कि इतने पाप कर रहे हो फिर भी उनकी दवा करते खो हरिदोर भेज सो आप उनको जहां भेजी की जूतब बहां भेजो आप तो बारवर प्राजमा करें कि हरिद्वर जाओ और जहां पाप परो वहां पाप हो गया जो तो इसलिए इसलिए जो यहां का नारा दिया है जनता मांगे हिसाब क्यों किया है विश्वाश भार कितने लोगों मुझे बताए कितने विश्वाश घात आपसे हुए है इसलिए मैं आपसे नवेदन करूँगा इतनी संख्या में लोग आए हैं मैं सिधा भुपाल से आपके पास आ रहा हूं मुझे भी आशा नहीं थी एक दन 20 हुई जो संख्या ली गई तो मुझे लगता था कि इस समय में माचल के लोग जो सड़के खराब हैं महौल खराब हैं क्या इतनी संख्या में लोग आएंगे तो मुझे आज देखके लगा कि हमाजल का दर्द लेके कुने कुने से लोग आज शिमला के चौड़ा मदार में आए हैं और जे मदान भी छोटा पड़ रहा है ये बेदना ले पसकानों में पड़ेगी आपने तो दार्वी डाल दी है वह थारी पहुंद जाए गी लेकिन विचार मोंब बात की बात है हम अधना काम कर रहे हैं हमारी जागरोग पार्टी है पर हम अगर ज्रत्क तकलीप बाद्री फेस्तह है कि उसको तकलीप आज ने यहां कर गाए कि हमारे साथ हुआ गया है आपकी हरान हो गए कि एक सरकार बनी गरंटियां दी गई यहीं खड़े होके उभलियों पे गिना गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और महिने भी गिने गई लेकर अब जे उन्टी गिंती शुरू हो गई है ये कोई भी गिंती तो पूरी क्या करनी थी जो हमारी सरकार ने काम किये हैं उनको भी बंद कर दो मैं एक दिल सोच रहा था कि सुखूजी के सलाकार कौन है राजाओं के सलाकार होते हैं तो सुखूजी ने पूछा अभी हमारे बिंतल जी बड़े जोड़ जोड़ से बेरोज़कर की बात कर रहे कि पड़े लगेर भी रोज़़़ारों की संक्या पहुत बढ़ रही है क्या किया जाए तो सलाकारों ने कहा कि स्कूल कॉलज बंद कर दो ना वो पड़ेगा ना वो पड़ा लेगा भी रोज़़़ार होगा उन्हें स्कूल कॉलज बंद कर दी अब जोज का सरकार शिक्ष करने की दूड़ी बनती है आज सभी फ्रंट पे सरकार फेल हो जाए मैं एक चोटी सी बास सुना कर अपना मीजे बंद करूंगा एक वार हमारे हमाचरियों के साथ क्या हुआ एक वार क्या हुआ एक अब वाहित व्यक्तात व्यक्ति था उसकी शादी नहीं हो रही था तो एक स्याना बंदा गया उसके पास कि बेटे ऐसा कर तेरी शादी हुजए की बाहर बापा लोई की एक कवर है बहां पर चालीस दिन दिया लिगा और चालीस में दिन तुम्हें बहुत अच्छी ख़बर मिल जाएगी वह 49 दिन जाडू भी करता रहा दिया भी जलता रहा जब 40 बें आया वह दीय भी जाला लेगिया तेल भी जाला लेगया तुम्हेल है तो शादी होने वाली है वह जाडू भी अब तो तुने मेरी इच्छा पूरी कर दी जब लंबरदार जी तो उसने पूछा क्यों लंबरदार जी को रिस्ता आया है किता नहीं तुम्हें बताने आया हूं तेरी मां की मौत हो गई है करना बाब बाबा लोई मैंने तो मांगी थी अपने बास दे तुने मेरी बापू वारी भी कोई तो आज जनता ने बोट डाला हमारी पेंशन फंद्रा सो हुई बिली तीन सो जुन्ड माप हुई लेकिन जो कुछ हमने दिया था उसको भी बापस ले लिया जे इस सरकार को शर कर दी है तो मैं इस स्ट्रेट फारम से इस मंच से जे गोशना करता हूं कि जनता के पास एक मौका आने वाला है वो मौका लोग सबादा चुनाव आएगा जितनी जितनी वोड से वो विदान सबाद के विदायक जीते गहे हैं दवल वोड से वहां से अपने MP को चिता के बे जनता ने उसका जवाब फिर पोड डालके भारती जनता पार्टी की केंदर में सरकार बना कर दिया है ऐसी आशा करते हुए आप सब का बहुत धन्यवाद आप सबसक्री बहुत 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 वह वगवाई कितनी संथ्या में सब लोग आए हैं बारत माता की भारत माता की बहुत बहुत ने बारत माता की यारों की सरकार को एमित्त्रों की सरकार को सौनिया गांदी को भेजा न्यूज सौनिया गांदी को भेजा न्यूज कंग्रेस सरकार मुदापर सुको भाई सुको भाई अब मैं प्रदेश के पूरो मुख्यमंत्री अपने लोग प्रियन एका आधरनी जैराम ठाकुजी से निवेदन करता हूँ अब मन्च पर आएं और प्रदेश पर से आएं हूए चर्चा भीदाए को समभादे करें अधरें जैराम ठाकुजी को भाई नहीं जैराम माता की भारत माता की ये आजिशी लूम जनीव है आजिश्य लूम जनीर ओजिश्यूम जनीव है स्टी आजिश्य बियां अजिश्यक आजिश्यक कांगर्स सरकार की जालु गरोधी नीतियों के खिलाब इस परदर्शेन में हमारे बीच में भार्थी जंता पार्टी के हमारे परदेश के समानिय अध्यक्षर आदनी ब्रॉक्टर राजी बिंदर जे जिनका आपने अभी संबोधन फुना पूर मेराके सवा के सांसद और हिमाचर परदेश में हम सब का माध्रशन करते हुए पार्टी के प्रभारी खन्ना जी भार्थी जंता पार्टी के पूरा में धक्ष रहे किम्ला के सांसद आदनी फुरेश कश्चर जी राजय सवा की सांसद पुष्री इंदु गोश्वामी जी भाई सिकंद्र जी मंच पर गैठे पार्टी के हमरे विष्ट नेता भाई विकिन सिंग प्रमार जी भाई सत्पार सिंग सत्य जी पार्टी के सभी पदाविकारी सभी पूरा मंत्री सभी विधायकन और पस्ति समी भाईयो गहनों और नौट बन साथियों आज की इस कारक्रण में आप सब लोग प्रदेश के पोने कोने से जहां पर पहुंचे आप सबका अभिनानदन है स्वागत है आप सबका बहुत दोता भाई और पार्टी के परदेश के लिखितों पार्टी के अग्रैक्षिव पार्टी की पूरी तीम को मैं बहुत और बदहाई देता हूं आज के इस कार्वक्रम के सफ़ आयोग उन पे लिए बहुत और आयोग राजाए पहिते हैं ये कार्वक्रम क्या गफ क्थटा बहुत गलदी पड़ से आम तो पर एक साह्थ देख साहथ के बाद इस तरह के शुवाक होती है दो साह के बाद शुरूआए होती है लेकिन प्रशन पैदा ये होता है कि अब शुरुआत वही तो बजा करें कोई तो बजह रही होगी कोई तो तारण होगा जब लोगों ने ऐसा समझ लिया कि अब भर में नहीं घर से बाद निकल करके चौप तो रहे पर को करके सरकार के खलाब आवाद गुर्ण करनी कोई और उस सबसे बड़ी बज़ा ये है कि नौ मीने का सरकार का कारकार पूरा होग लेकिं एक भी निरने परदेश हित में नहीं चन हित में नहीं चन मिरोधी निरने लिदी नहीं आप सब के आशिवाज की हमाचर परदेश के जनता के आशिवाज से पांच सारी हमाचर की जनता की सेवा करने का उसे प्राफ्ट हुआ लेकिन हम काम करने के लिए आये थे काम करते रहे और यहां हमाचर परदेश में कांकर्स पार्टी की सरकार बनी काम करने के लिए नहीं काम रोकने के लिए ऐसा रखता है कि काम रोकने के लिए पर लिए कि मुझसे पहले सुसाथी ने बड़ी बात कहिया है कि ऐसे तुक लगी फ्रमान चुड़ू हो गए करने जाना है कर दो गूहरा है नौव मीने का करकार बूरा होने जाना है लेकिन अभी तक कि जिच्ष्य में संस्थान बंद करने का करफ़ रुका नहीं वह भी अभी ज़्ट से लेकिन जहां सरकार बनी परदेश को पीछे ले जाने के लिए इस स्रकार की एक उपलब नी मुताईए वाजवी इदर देखता है उदर देखता है और सोचने के बावजूद भी मालूम ने पर पड़ पर सकता हो कि एक उपलब भी गिन्ने नाई पक्या और हमने किसी जगह हमने बच्टू के बीच में बैट करके हमने बात करने लगे अब रिका एक उपलब भी मुताईए नहीं मालूग लेकिन किसी ने बीच में कहा एक उपलब दी सरकार की ये है कि जो चले हुए संस्थान एक हजार से ज्यादा की संक्या में जहां डाक्टर बैट करके मरीश का यलाज आठ मीने से कर रहा था तैसील दाख छे महीने से तैसील को चला रहा था वीडियो चार मीने से व्लॉग का इफिश चला रहा था उन संस्तानों को बंद करने की यही एक मातुरूपलप्थी पर्थपन से लिए हम सोचते थे कि यह सुख्कों जैसा ही ऐसी दाज नहीं है शरीपार नहीं है अच्छा सोचता होगा अच्छा काम करने की भावना रखता होगा अदि श्रीमाजर पर्देश में अनेक बुख्यमंत्री रहे लेकिर किसी ने भी इस भावना के साथ बदरेगी भावना से हमाजर पर्देश काम ने किया अच्छा से सुख्फू ने किया और इसलिए आज के इस कारक्रम में यह अपका मूट लगता है कि आप लोग इस मन को बना करके आएं कि इसे तो आदत पढ़ गई काम को बंद करने की और एक चीज़ हम भी करें कि जिस तरह चीए टोनी दीनोटिकेशन का इसका दौर अभी दस मीने पूरा बनी के बाब दूर पे नहीं रुका है कि एक दिन बहुत जल्दी आएगा ऐसा लगता है कि यह सरकार भी दीनोटिपाई हो जाएगी आपने करन की पर दो करने कि दो अधार को दौर आने युद्धरम पर देश्त में बार बार कहा जाएगा जाएगा जिए कि पूरफी सरकार ने करदा लिया है कि और करदा कैसे बताते हैं कि इस ब्रकाते लोगों को गुम्राख करने की कोशिश होती है कि आंकड़ा कभी 75,000 प्रोड बोलते हैं कभी 25,000 प्रोड बोलते हैं और इस सरकार की खास्यत है मुख्या मंत्री कुछ बोलते हैं मंत्री कुछ बोलते हैं विधाय कुछ बोलते हैं लेता कुछ और बोलते हैं कोई ताग में नहीं आपस थे अभी पिछले कर विधान सबा के अंदर हमने परसुम ने विधान सबा के अंदर बात करें जब हमने सरकार छोड़ी कि हिमाचल पर करदा जो है ना पचेतर हजार था ना पचेनुए हजार था हिमाचल पर देश्ट में 69,600 प्रोड मातर ये था हमें कहते हैं कि आप रिंड लिए हमने का बैस सुक्तु भाई हमसे गलती हो गई आप मत लीजिए कि चलाए सरकार छोड़ी लेने की बज़ा क्या है लिए लिए इमाचल पर देश में जो पांग्रेश ने पांग्रेश में पीछे रिइन ले रखाये हम पर देश में उसकी खिष्पों को उसके ब्याद की किस्तों को आथा खनने के लिए लिए विवस्ता उनको ये मालूम होना चाहिए मैंने पांच साल की कारेकाल में जो इनका रिंग लिया हुआ उसमें से 38,000 क्रोड रुपे से ज्यादा जो है इनका लिया हुआ रिंग बापिस किया और जो कर्ज था कर्ज की किस्तों को बापिस कि अगर हमें कहते हैं कि रिंग ले रहे हैं अरे हमने के दो सालों में 7,000 के लगबग रिं लिया 7,000 क्रोड लिया आप ने तो आठ मीने में 8,000 क्रोड पार कर लिया इससे बढ़ा छर्म की कोई बात ने हो सकती है रोती रहते हैं रोती रहते हैं जिल में है जैसे कि मेरे को लोड डिल सेचिक्रिट देखर के गए थे हमें कहले कि आपकी देंदारिया हैं और मैं आज ये कह रहा हूं हमने उतेंदारि मुझ कभी जिक्र ने किया कर्णा जब बीर्भकर सिंद्धी सरकार छोड़के केए थे दो 2017 में भाजपा की सरकार बने दस हजार प्रोड रुपे से जादा की देंदारियां इनके ते आम ने उतका जिक्र ही नहीं किया कि इसलिए ने कि अजिकर क्योंकि जो सरकार बनके उसकी जिम्यवारी होती है आगे बढ़कर के उन जिम्यवारी को निभाना देन दाड़ी को पूरा करना अगर आप देन दाड़ियां पूरा नहीं कर सकते हैं तो आप बने कहे को आए अब हम हमाचल पर्देश में पर अलग तरह की पर सितिक आई है पुरा हिमाचल आपदा के दौर में से गुदर रहा है और इस आपदा में अपकी बार हिमाचल पर्देश में लगबख साड़े चार सो लोग की जिन्दगी चले गई हम सब्भी परिवारों के प्रतिय अपने थादिक संवेद्रा करते हैं केंद्र मदब कर रहा है लगातार मदब कर रहा है दो बार 112 क्रोड 180 क्रोड देने के बाद तीसरी बार 190 क्रोड उसके बाद 4 बार 200 क्रोड और बेशर्मी की हाद देखिए कि उसके बाद यूद क्याते हैं कि कुछ नहीं बेखा करनी कहां से है यह नहीं दो वह हमारा हिस्सा अब होते हैं जहते कि जमा करके रखा था उनने को आप मैं इस बात को क्या सकता हूं मैं आगर यह पर्धान मंत्र निरंद्र मोदी की का हिर्दे से अभाद्वत करता हूं इस संक्र की घड़ी में इस आपड़ा की घड़ी में हिमाचल परदेश को जिस रीप मदद्र मिलनी चाहिए आपने मदद की आज हिमाचल परदेश के लिए आपने जो मदद दी है उसका वो लोग धन्यवाद ने करते हैं वो धन्यवाद ने करते हैं लेकिन हिमाचल परदेश की जन्ता और यहां हम सब लोग को है आपका हिलने से अभादत करते हैं आपका बहुत बड़ा सहोग आप मदद दो जेशीरम जेशीरम कैणे जब हम कहने देऊं और जाव गृष्टी में लोगों की मदद करिये हमें ठहने लगे कि मत बोल ये मत बोल ये ये आपके घड़ी है राज दिन आहीं करने हम ने का ठीक है हम नहीं कि आप लेकिन अपने अग्राँदिक कैसे करते हैं केंदो मदब पर रहा है केंदर टर टीम वेर करके जिन्दी को बचाने के लिए पर्देश फिस लोगों की जिन्दीक के लिए काम कर रए है और उसके बाद रूब ये केंदर में कुछ नहीं कि और आज हम यह पूछना चाहते हैं केंदर में बहुत किया और हिमाचल के इतिहास में आज तक जितनी मदद मिली है संकट की घड़ी में आपकी बार हिमाचल प्रदेश को सबसे ज्यादा मदद मिली है इस गेली में केंदर के नेतित आदमी प्रधान मंति जी का अवाल रखता है पार्टी के हमारे राष्टिय जगत प्रकार स्बड़ाजी दो पार हिमाचल प्रदेश को और आपदा में जहां जहां लोगों की जिंदिगें चले गए चिए जहां नुक्सान हुआ था वहां जाक वीजो मानने लिए विधान सबाक के अंदर प्रस्तार एंकि राष्टि आ जोशिद करो आपि और हुवने बहुंत है हम अध़के लिए हमाचल प्रदेश की ओर से बीधान शबाद के ओर से कS रकार के सामने कश्राइब बुक्ति के आगे आगे करते हैं थे मदद मिल रही है और मुक्सान ज्यादा हुआ और मदद दीचाहिए इसके लिए हम ठoking इस तरह की राजमिटिंथि करने की कोशिश कर रहे हैं और हमें प्रबचन दे रहेם कि आप राजमिठी मत करकें ये दें हो सकता है हुआ है और सूचियान बंकर के जो है उनको कहा जारा जिकारी को कहा जा जारा इसको एक लाइव को दो लाइव को छला निलिए को तीन लाuição वीजिए को पशा सी अरे रहे आमिका इस कजा नहीं आफ्ञा का पैसा इस तरह से समय पांवकिस चला गया जिसका परिवार का नेतां को मिलना चाहिए जल्ब के कारे करते हैं कोई मुझे कहने लगे ये कांगरुस के जरकार ये तो आपदा में भी अफसर कलास्थी है ये जांच के विशे होंगे आना वाले सुपवे में तंपो कहां से खरीदे गए कितने खरीदे गए कौन खरीदने वाला और कितने थि दिया गया और कितना पैसा उस पे खर्च किया गया ये बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा गोटाला निकलने वारा आवाने बने सुमय में कॉंग्रेस के लेता हूं के सब को काम किया गया है यह हमेरा रोप है और इस प्रकार से तब हिमाजर पदेश की बिधान सबा के अंदर जब हम पोच्छते हैं प्रशन का जवाब नहीं देते हैं उसको गोड़ करते हैं इसलिए आप शक्ता मैसिस हुई हमको विधान सबा के अंदर तो आमने जितनी बात कहनी थी वह तो कही रहे हैं लेकिन वक्त आ गया हम विधान सबा के बाहर भी बात करेंगे आज इसलिए आप सब को यहां पर गुनाया है जहां इस कारिक्रम में आप पहुंचे आप सब कर में बहुत को धन्यवाद करता हूं कि आयों वहना में समझता हूं कि यह हमारा सवदाग्या है कि देश में मजूत नेत्री तो निरेंद्र भाई मोदी जी के रूप में आप अधारत भारत का संबाइब प्रिथ्वी पर तो होई रहा है लेकिन भारत का तिरंगा चंडर मां पर भी पौँच गया यह हमारे प्रधान मंत्री निरेंद्र भाई मोदी जी के लिए बदहाई का सदेश को हमारी उससे है ही लेकिन साथ साथ में यह भी कहना चाहता हूं कि जो साइंटिस्ट ने काम किया उनका भी अमधिल्दे से अभारवट करते हैं उनको भी बहुत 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 बड़ी बात है कि राम मंद्र का निर्मान की दिशा में भारत आगे का यहां पर होता यह बहुत बड़ी बात है और उसके साथ साथ में आने वले समय में ने जो कांग्रेस के नेताओं की जो मंशाई हमाचर परदेश कहं को देखने को मिली उसमें एक ही बात लगती है इनको लग राजी लोगसवा का चुनाबारा है लोगसवा के चुनाब मे ग्राम कठिंग होगा और इसलिए इस तरास्ति के नाम पर ठीकरा पोड़ने का काम करना चाहिए और वो ठीकरा पोड़ना चाहिए भाजपा के सिर्पार केंगर सरकार के सिर्पार इस सारी चीज़ की जादत नहीं हो गई दस मीने के स्चोटे जेका,र्यकार मा डیजल की किमते बढ़ा कर के साथ रुपए की, इंक्रीज कर दी, बहुत बहुते थे कांगरेस जेपा गिमत भाण डी डेड़ साथ से पुरे देश पे डीजल की केमते ने बढ़ी लेकिन हिमाचल परदेश सरकार में ब्यवस्ता परिवर्तन का दौर देखिए कि डीजल की केमते बढ़ा करके उसमें गरीब लोगों के उपर बहुत इदाव दिया गरंगी अधस्ति का विजली अंफ्री देगे और विजली फ्री देने की बात कहीं लेकिन विजली और ज्यादा महंगी कर दी इंड़स्ट्री हिमाचल परदेश से छोड़ करके दूट्रे परदेश मुचाने की त्यानिक महिलाओं के लिए का कि 15 सवर पर देंगे अरे 15 सवर पर आप कहने बाले आज देश के पदान मंत्री अरेजर भाय मोदी जी को मैं अभिननदर करता हुँका कि महिल आरक्षन का बिल लंबे समय से चर्चा में था और चर्चा पे बात चर्चा ही होती थी आगे कुछ नहीं हो बिल पारित हुआ लोग सभा में रज्य सभा में और बहुत जल्दी वो बिल लाबू होगा आने वले सुमय में महिलाओं के सम्मान की दिश्टी से कहा था और हिमाचल परदेश में कॉंग्रिस नहीं कहा था क्या हम सत्ता में आएंगे पहली कैबिनेट की पहली बैटक में एक लाफ नौकरिय निकालेंगे पांच लाफ भीरूलगारों को पांच साल में नौकरिय देंगे और आज मेरे साथ यहांपर हम देख रहे हैं कि यहांरे बहुँत सारे ज़वान यहांपर है जो नौक्तिरी पर लगाये थे ओप्सोर्श में हमने लगाये थे उनको आज सड़कों पर रहने के लिए विवश्ट कर दिया यह परस्थिति आज हमारे साथ हमारे साथ याप पीछे धड़ने पर गठे और ये वो बच्चे हैं जिन बच्चों ने अपनी जिंदगी को जोखी में डाल करके जब कोबिड का दौर था कोबिड के मरीज के लिए खाना खिलाया है दौराई खिलाई ये पानी पिलाया है और कोई दुनिया से भी चला गया ये वही बच्चे हैं जिन बच्चों ने उनका अंतिम संस्कार तक प्या जब परिवार का आदमी उस उस गर्तिता परिवार के सदस्य के रिष्टेदार के पास जाने के लिए हिमत में तुटा पारा था तो यही बच्चे थे जिन बच्चों ने उनके लिए प्राम दिया नोटिस दे दिया कि आप छुट्टी कर लिए तीस तारीक के बार आपकी सेवा इसमात होंगी और आज मैं उनको कहना चाहरा हूं कि मुख्यमंतिर जी कम से क हम थोड़ी तो दया करो थोड़ा तो घदवन से करो यह देभूमी हिमाचल पादेश में हैं और देभूमी हिमाचल पादेश में इतनी निर्द्यलता के साथ व्यवार करना खुरूरता के साथ व्यवार करना यह उचित नहीं है हमने का कमस्का मांग भी दृष्टिकों देखिए हिमाचल परदेश में नौकरी देने की बात तो दस बीने में बहुत दूर की रही दस हजार के करीम हमारे और सोर्स में लगे हुए करमचारियों को घर का रास्ता राता यही दोर देख रहे हैं और शलेष ब्यवस्टा परिवर्तन के दार को बदनना होगा और बदनने की शुरूआत आप सब भाई बेन यहां पर आए हैं आप करने के लिए आए हैं और मैं यही कहना चाहता हूँ कि शुरुवात हो देंगे और ये शुरुवात को हुई है ये रुकने बाले नहीं है आने बले समय में हर जगा पूरे परदेशवर में आपको ऐसे दौर में से गुदरना पड़ेगा जहां लोग पूछेंगे जहां पूछ रहे हैं आप तुटू भाई दस गर का रियूसी का क्या हूआ ये पूछ रहा है परदेश नहुंट है थिन सौ यू कि यूनिट विजरी का क्या हूआ ये परदेश और उसके साथ साथ में बाती सारी चीजों को लेकर के मुझे बात लंबी नहीं कहनी है मैं यही कहना चाहता हूं कि आज बच्चा बच्चा इस बात को पूछ रहा है कि दस गरंटियां कि जवाब देना मुश्चिब है हम विधांचावा के अंदर पूछ थे तो जवाब नहीं लेकिन हमने का पिधांचावा के अंदर नहीं अपिधांचावा के बाहर भी कूछा जाएगा और जिस तरह से हमाचन पर्देश का ये दस मेने का कारेकार जहां आगे बढ़ने का होना चाहिए तब दस साल पीछे चला गया एक को आपदा अपर से और आपदा के साथ ही सरकार भी आपदा से कम नहीं ये भी एक तरह की आपदा ही है और इस आपका से बाहर निकलना होगा चाहिए प्राकृति का आपदा उसके लिए हिम्मत उटा करके हमारे सब भाई बैन निकलेंगे और इसलिए हमने मांग कही है कि जिसका खर चला गया है उसके लिए जो केंगर कियों से जो मदद आई है उस मदद में से हर व्यक्ति को कम से कम दस दस लाज रुपए मिलना चा अनलाके करीब उसको भी मिलना चाहिए यह लोगत प्राफद्द्धान के अंतरगत जो है पैसा बढ़ाने की आफ सकता है जो पैसा अभी आप दे रहे हैं वो पैसा तो निर्धारित है लेकिन केंदर से जो अमरी केंदर की सरकार ने जो मदद भेज़ दी है उसके चलते ये पैसे में बढ़ोतरी होनी चाहिए हम ये मांग करें और इसलिए आने बारे सुभए में आप से भी मेरा भी मंदल नवेज दरस बाद को लेकर के कि जहां भी कुताही करेंगे जहां भी कुताही करेंगे जहां भी आपदा की सराहत देने में कुताही करेंगे तो उनसे प्रशन पूचना चाहिए ये आपदा कॉंग्रेस के लेताओं के लिए नहीं ये आपदा पूरे प्रदेश के लोगों के लिए है प्रदेश के लोगों के लिए जो पात्र रख्तिया हैं उन तक रहत पहुंचनी चाहिए यह हमारी मांग यह भाति जनता पार्टी की मांग है और इसलिए आज इसकारिक्रम मैंने आप सब के बीच में जिर्बित्र ही कहाना चाहता है कि आप लोगो भाति जनता पार्टी के आभान पर यहां पर आए रहें और हमारा पड़ा साथ कहना है कि दस मीने की सरकार की कारकाल का जो जन ब्रोधी निर्ड़ने होए है उनका विरोग करने के लिए हम यहां पर आए हम आज ये भी कहना चाहते हैं कि सबर जाएए आने वाला वक्त जो है और बी कठीन आने वादा है आपके सामने अभी तो हम आए हैं लेकिन हमने इस बात को भी देख लिया ठोटे से नौ मिने के इस कारेकाल में लोग जनता है वो चौक चौराहे पर खड़ा होकर के बोल ही ने रही है वो मंत्रियों के रास्ते रोक रही है मंत्रियों के खिलाब नारे लगा रही है कॉंग्रेस के विदायकों के खिलाब नारे लगा रही है क्योंकि वादे आपने किये थी लेकिन वादे पूरे नहीं हुए और वादे की बात तो एक जगा लेकिन जो काम चले हुए थे भाजपा की सरकार में सारे के सारे काम आपने बंद करके रखे हैं इसलिए जद्विरोजी नेतियों के छिराफ आज का ये कारेक्रम शुरुआत है और ये शुरुआत याद दिलाती है 2007 के चुनाफ से पहले की यही यही जगा थी जब हमारी पार्टी के सब्क्रमुक नेता यहां पर इकटा हुए थे शुरुआत की थी पॉंग्रेस में हमारे कारेक्रतों के उपर पत्राव किया था शांता कुमार जी उस कारेक्रम में गायर हो गए थे धोमजी अम सब लोग में पार्टी का धक्षोग हुआ करता था उसकत और शुरुआत हुई थी लेकिन अंत में ताय ये हुआ जब चुनाब हुआ तो सरकार प्रचंड बहुमत के साथ भाती जन्ता पार्टी की बने ये मैं कहना चाहता हूँ आओ शुरुआत को आगे बढ़ाते हैं इतनी बात कहते हुए आपसा बात के सकारिक्रम में यहां पर पहुंचे बहुत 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 अभिनंदन नमस्तार जैहिं जैशित्रा कि कि आपि करेंगे अंशाशन में करेंगे यह मंचपन क्रतियव जन्ता पार्टी का नेत्रित वह बैठा है हमारे पूरुमद्री कछ विधाय कछ भंधी भंधी का नेत्रित वह ये आगे चलेगा फूरी आपके कि यहां एक बार पंसी बदों करके पहनों को और नेदाउं को रास्ता देंगे कि यहां तो ध्यांवट के मेरा अक्रे है पाली जैराम जी अप्रीट करें सारे मंच के लेता इनके साथ रहेंगे कि अप्रीट पाल आने करने देखार अभारा इच्छारा इक रेखार सोफे डेखार इनके सारे और पंसी कि यहां गौकरिसता इसक भारे करें आ zorी जो अ कर दो अब लुल ऑनो जרुटितो ही अगव można ऑूगर ही व्ये हाट फिर दुटित हो गविन पात गविन होग क्या है मतलैकि गेंग गेलायां थे लेक्तर नियुट कि दान जवाटियों आने पुरेगा और सभी कारेकर का उनके दिखान मिदेश से उनके दिखे चलेंगे बारात मता की सुखों की सरक्तार को सुखों की सरक्तार को काम रही है हम नहीं की सरक्तार को कि दिखे चलेंगे करेंगे कंड़िकर मुटाइपर कंड़िकर मुटाइपर एक सुकूब भाई, सुकूब भाई जो जी भेंगरेया पाणी अब आगे देक्ट देना सुकूब भाई, सुकूब भाई सुकूब भाई कंड़ भाई कंड़िकर मुटे कहना सुकूब भाई लिए्ट भाई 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 आगे भाई कि माथ मरेगा कि माथ मरेगा कि माथ मरेगा कि माथ मुष्चा करें को जो 6 पे सब्सक्राइब जाने, पत्ज़ा किया। पतिरिय जान चुछित के भाप मेदुपब जैकुत भाता है प्रोषण में भी अपिस में और शिरी आम इस पिसी जो खोरेगी ना फाइंद पी अगल बहुत अपारी नहीं आपने अप्सक्राइव पारीड आते अश्त कुछ आपकू आरूर नर किया झैलगे से तीका पोम है जे चर कमिसमें ये कांप करिवार장을 करता होते हो मंहुं है कि विया से चे ख्मका है यायर सोह याम करने से ता question अन्युंतरिलिण से स हो 한 दाए उन्यूर झायर करने से तक आतर है तक तर में ब Denia कि आमत्यातायध। वैं वैंडरो फूर्ड पासांस मेझा है oh टीण हो घो ए जो तरी किपूलत है कढ दूत जैंगर पुको तुको नही हिदका自我 आए। झाल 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 झाल